स्टूडेंट्स देखिए इस वीडियो में मैं आपको बंद तथा खुली अर्थव्यवस्था में अंतर बताऊंगा। देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक टॉपिक होता है बंद एवं खुली अर्थव्यवस्था में अंतर, तो आप इसको अच्छे से देख लीजिए, इसको आप अच्छे से तैयार कर लीजिए, ठीक है। जो कि हम आपको बता रहे हैं इसमें देख लीजिए, इसमें difference between closed and open economy, ठीक है। बंद और अर्थव्यवस्था और खुली अर्थव्यवस्था में जो अंतर है वो इम्पोर्टेंट, बहुत ज़्यादा एक क्वेश्चन होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, तो आप इसको अच्छे से देख लीजिए। देखिए इसमें मैंने जो आपके लिए जो मैं अंतर बता रहा हूँ बहुत ही सरल भाषा में, बहुत छोटे छोटे यहाँ पे पॉइंट रख के मैं, मैंने यह इसमें अंतर किया है। तो जो ये अंतर है, जो ये डिफरेंस है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको देख लीजिए, ठीक है ना। इसमें सात अंतर यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा, जो कि सात पॉइंट में मैंने डिवाइड किया है इसको। तो देख लीजिए, देखिए अगर ये क्वेश्चन आपको दो नंबर में आता है तो आप दो अंतर लिख दीजिए तो आपको दो नंबर मिल जाएंगे। तीन नंबर में पूछा जाता है तो भी आप इसको कर सकते हैं, तीन पॉइंट लिख देंगे, ठीक है। चार नंबर में पूछा जाता है तो चार पॉइंट लिख देंगे, पाँच नंबर में पूछा जाता है तो पाँच पॉइंट लिख देंगे। लेकिन क्या हुआ, इसमें अगर आप पूरे अंतर याद कर लेंगे ना, सातों के सात, सात पॉइंट में अगर आप इसको याद करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है ना। क्योंकि अगर बड़ा क्वेश्चन आएगा तो आप उसको बड़े अच्छे तरीके से कर सकते हैं, छोटा आएगा तो भी आप उसको अच्छे तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो आप इनके सातों पॉइंट जो है ना वो आप अच्छे से तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो देखिए हम एक एक करके हम इसके पॉइंट आप पॉइंट बाय पॉइंट हम देखते जाएंगे, बंद अर्थव्यवस्था और खुली अर्थव्यवस्था में अंतर। तो देखिए पहला जो हमारा क्वेश्चन है, पहल, मतलब पहला जो हमारा पॉइंट है बंद अर्थव्यवस्था का, वो है इस अर्थव्यवस्था का शेष विश्व, शेष विश्व से कोई आर्थिक संबंध नहीं होता। खुली अर्थव्यवस्था में क्या है, इस अर्थव्यवस्था दूसरी अर्थव्यवस्था से आर्थिक संबंध होता है। मतलब जो खुली अर्थव्यवस्था होती है ना उसका संबंध होता है आर्थिक मतलब उसका दूसरी अर्थव्यवस्था से आर्थिक संबंध होता है, ठीक है। और जो बंद अर्थव्यवस्था होती है उसकी दूसरी अर्थव्यवस्था से उसका कोई संबंध नहीं होता। दूसरा पॉइंट देखिए, दूसरा पॉइंट है बंद अर्थव्यवस्था में है, इस अर्थव्यवस्था में सकल घरेलू उत्पाद एवं राष्ट्रीय आय दोनों एक समान होते हैं। और खुली अर्थव्यवस्था में क्या है, इस अर्थव्यवस्था में राष्ट्रीय आय एवं घरेलू आय में अंतर होता है। तीसरा पॉइंट देख लीजिए, इसकी आर्थिक क्रियाएं शेष विश्व में होने वाले परिवर्तनों से अप्रभावित रहती हैं। और इसका जो तीसरा है, इसकी आर्थिक क्रियाओं में शेष विश्व में होने वाले परिवर्तनों का प्रभाव पड़ता है। चौथा देखिए, इस अर्थव्यवस्था में उपभोग एवं विनियोग दोनों उत्पादन के बराबर होते हैं। और चौथा जो है, इस अर्थव्यवस्था में उपभोग तथा विनियोग का योग उत्पादन से अधिक भी हो सकता है और कम भी। पांचवा है, इस अर्थव्यवस्था में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लाभ प्राप्त नहीं होते। और जो इसका पांचवा है, जो इस अर्थव्यवस्था में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लाभ प्राप्त होते हैं। छठवां अंतर देख लीजिए, छठवां जो हमारा अंतर है वो है इस अर्थव्यवस्था में पूंजी निर्माण नगण्य होता है। किसमें? बंद अर्थव्यवस्था में पूंजी निर्माण कैसा होता है? नगण्य होता है, मतलब ना के बराबर, ठीक है। और जबकि खुली अर्थव्यवस्था में क्या होता है, इस अर्थव्यवस्था में पूंजी निर्माण तथा विनियोग दोनों होते हैं। सातवां देखिए, यह एक काल्पनिक अर्थव्यवस्था है, जबकि जो खुली अर्थव्यवस्था है वो कैसी है, यह एक वास्तविक अर्थव्यवस्था है, ठीक है। तो जो सात पॉइंट में मैंने अंतर अब आपको बताया है, जो हमने अंतर यहाँ पे देखा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप इसको सातों के सातों पॉइंट इसको आप आस मतलब इसके आमने सामने रख के इनको डिवाइड कीजिए, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सरल भाषा में भी यहाँ पे आपको दिया गया है, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ में अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। साथ में अगर और भी अगर आप अंतर देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा तो आप वहाँ से उसको देख सकते हैं। Thank you.